सुपरफास्ट में 7548 पर निफ्टी ट्रेड करा है। हमारे साथ Kiran Jadhav बने हुए और हम उन स्टॉक्स पर बात करें जहां पर आप ट्रेडिंग के लिहाज से अच्छी पोजीशन बना सकते हैं। KPIT टेक ये इनकी अगली पिक है, आधे परसेंट नीचे 181 का लेवल है, लेकिन चार्ट वैसे कंसिस्टेंट है। आ, क्या करेंगे आप यहाँ पर?
करीबन पूरे 2014 का पूरा साल यानी साढ़े छः महीने हमने ये स्टॉक 182 के लेवल्स के करीब आते हुए रेजिस्टेंस दे, देखते देखते हैं। इधर थोड़ा सा सेलिंग होता है, पर इस बार ऐसा नहीं दिख रहा है। मेरे ख्याल से ये लेवल अभी निकल जाएगी। थोड़ा सा करेक्टिव दिख रहा है अभी, पर मेरे ख्याल से इधर आप एक्यूमुलेट करना चाहिए, क्योंकि जो वॉल्यूम्स हमने राइजिंग ट्रेंड में देखे हैं बहुत स्ट्रांग है। इस इसका मतलब यह है कि डिमांड और पावरिंग सप्लाई का क्लियर कट नजरिया दिख रहा है। 184 इसका ब्रेकआउट लेवल होगा। इस इस लेवल के ऊपर जाते ही ये स्टॉक बहुत बड़ी मूव देगा। मेरा पहला टारगेट इस स्टॉक के लिए करीबन 260 का है, जो कि अगले ब्रेकआउट के बाद अगले 15 दिनों में आपको देखने को मिल जाएगा। 184, 185 ये ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है इस स्टॉक को। इसके ऊपर मैं खरीदी करने के लिए सलाह दूंगा।
Laopala आपकी खरीद की लिस्ट में आज शामिल है और ये साढ़े तीन परसेंट ऊपर है, एक नया हाई बना है यहाँ पर, 1050 का लेवल है। वॉल्यूम्स कंसिस्टेंट नहीं है यहाँ पर, आ, क्या करेंगे आप?
थोड़ा सा इलिक्विड काउंटर है, पर अगर हमने मिड मई से देखा है तो ये स्टॉक कंसोलिडेशन में आ, बिल्कुल गया था और कल इसने एक अच्छी मूव दिखाई दी। इसका कंटिन्यूएशन आज भी दिखाई दे रहा है, जो कि 1050 के करीब ट्रेड करता नजर आ रहा है। अभी फिलहाल आपको स्टॉप लॉस थोड़ा डीप डाउन है क्योंकि स्टॉक थोड़ा इलिक्विड है। 998 का स्टॉप लॉस मैं लगाने के लिए कहूँगा और आपको आ, ये स्टॉप लॉस जैसे स्टॉक ऊपर जाता है वैसे ट्रेल करना चाहिए। और मेरा पहला टारगेट 1120 का होगा, जो कि अगले 15 दिनों में आपको देखने को मिल जाना चाहिए।
स्टील स्ट्रिप व्हील्स ये भी आपकी खरीद की लिस्ट में शामिल है, ये ढाई परसेंट ऊपर है, 293 का लेवल है और इसने एक 25 जून से अगर आप इसका चार्ट देखें तो जो कंसिस्टेंट मूव इसने देना शुरू किया है वो अभी तक सस्टेन कर रहा है। Volumes could have been better, लेकिन जो सो जून के आखिरी हफ्ते में जो वॉल्यूम्स देखने को मिली थी उससे कहीं कम है वॉल्यूम इस समय, लेकिन कंसिस्टेंट मूवर है ये। 302 का हाई बना था, इस पे क्या करना चाहिए?
मीर जी, ये 170 से लेके सीधा चार दिनों में करीबन 290 का टारगेट इसने अचीव किया था। उसके बाद कंसिस्टेंटली ये कंसोलिडेशन जोन में था। एग्जैक्टली रेक्टेंगल कंटिन्यूएशन पैटर्न इस स्टॉक में है और मैं इसका पहला टारगेट 387 का है, जो कि अगले 10-15 दिनों में आ जाना चाहिए। इसके लिए स्टॉप लॉस आपको कंपलसरी है कि आपको इसको करीबन वन टू सेवेंटी सेवन के करीब इसको रखना है। ये ट्रिगर नहीं होने की पूरी आशंका है और ये टारगेट आपको अच्छे रिस्क टू रिवॉर्ड्स दिला देगा, जो कि करीबन वन इस टू नाइन के करीब है।